नमस्कार, चार का चक्रव्यूह देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। नेता हो या अपराधी, आतंकी हो या जिहादी, जो भी गलत करेगा वो चक्रव्यूह के चक्र से नहीं बचेगा। उनके कारनामों को एक्सपोज करूंगी एक एक करके पूरी डिटेल में, इनके गुनाहों का काला चिट्ठा खोलूंगी। तो चलिए बताते हैं आज के वो कुछ नाम जो चक्रव्यूह के चक्र में आ गए। वो है Bareilly में मस्जिद से ईंट उठाने को लेकर बवाल के बाद एक्शन की। दूसरी खबर में बात Atiq Ahmed की, तीसरी खबर में बात साइबर अपराध की, चौथी खबर में बात थप्पड़ कांड की। सबसे पहले बात Bareilly में मस्जिद से ईंट उठाने को लेकर बवाल के बाद एक्शन की। उत्तर प्रदेश के Bareilly के आंवला तहसील के महबूबपुर गांव में मस्जिद से ईंट उठाने को लेकर हुए पथराव के मामले में police action मोड में है। दोनों समुदाय की तरफ से 18 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है और police ने 11 लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेजा। वहीं पथराव का वीडियो वायरल होने के बाद वीडियो से आरोपियों की पहचान की जा रही है। दरअसल Bareilly तहसील के आंवला के गांव महमूदपुर की में धर्म स्थल के पास ईंट उठाने को लेकर हुए विवाद में police ने एक पक्ष के नेपाल की ओर से 9 और दूसरे समुदाय के 9 लोगों के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराई थी। इस बीच Bareilly के एडीजी पीसी मीना ने थाने में पहुंचकर पूरी घटना की जानकारी दी और कहा कि किसी कीमत पर दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा। police का कहना है कि इस मामले में जो भी दोषी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मुस्लिम समुदाय के लोगों ने भी हिंदू समुदाय के लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया है और police ने दोनों समुदाय के 11 लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेजा। police अब एक्शन मोड में दिखाई दे रही। police आरोपियों के घर जाकर दबिश दे रही है। वहीं आरोपी घरों से फरार है। गांव में पीएससी को तैनात कर दिया गया है। Bareilly के एनडीजी पीसी मीना ने थाने में जाकर पूरी घटना की जानकारी ली और कहा दोषियों को इसी तरह बख्शा नहीं जाए। उन्होंने सख्त कार्रवाई का आदेश दिया है। दरअसल आपको बता दें कि police ने अभी तक दोनों समुदाय के 11 लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेजा है। वहीं police ने मुस्लिम पक्ष के सिद्दीक, अतीक, रहमान शाह, इमाम शाह, नवाब शाह, अशरफ, अमर अली, मुन्ने अली और हिंदू पक्ष के नेपाल, रवि और विवेक को गिरफ्तार कर जेल भेजा। उल्लेखनीय है कि महमूदपुर गांव की घटना को लेकर एडीजी पीसी मीना आंवला थाने पहुंचे और पुलिसकर्मियों से घटना की जानकारी ली और ऐसी घटना दोबारा ना हो इसके लिए चेतावनी भी दी। थाने का निरीक्षण रजिस्टर भी चेक किया। आपको बता दें कि इस घटना के बाद police पूरी तरह से एक्शन मोड में है और दोषियों के खिलाफ लगातार कार्रवाई कर रही है। वीडियो से आरोपियों की पहचान की जा रही है और police की ओर से अभियान चलाया जा रहा है।
दूसरी खबर में बात Atiq Ahmed की। गैंगस्टर Atiq Ahmed की बेनामी संपत्तियों को लेकर अब नए नए खुलासे हो रहे हैं। आयकर विभाग की बेनामी संपत्ति जांच शाखा को पता चला है कि उसने अपने साथ काम करने वाले करीबी के वॉचमैन के नाम पर भी संपत्ति खरीदी थी। आयकर विभाग की बेनामी जांच शाखा ने मोहम्मद अशरफ के चौकीदार के रूप में काम करने वाले सूरज पाल के नाम पर खरीदी गई जमीनों के लिए कुर्की का आदेश जारी किया है। आपको बता दें कि मोहम्मद अशरफ गैंगस्टर Atiq Ahmed का करीबी सहयोगी और दाहिना हाथ था। मोहम्मद अशरफ के चौकीदार के रूप में काम करने वाले सूरज पाल के नाम पर यह संपत्तियां Atiq Ahmed ने ही खरीदी थी। हैरानी की बात तो यह है कि जिस सूरज पाल के नाम पर लाखों करोड़ों की संपत्ति है, वो सूरज पाल बीपीएल गरीबी रेखा से नीचे कार्ड धारक है। उसके नाम पर prayagraj के अलग अलग गांवों में 10 करोड़ रुपए से अधिक मूल्य के प्लॉट हैं। आयकर अधिकारियों को ये भी पता चला है कि सूरज पाल ने पिछले कुछ हफ्तों में करोड़ों की कीमत वाली लगभग 42 ऐसी जमीनों का निपटारा किया था। आयकर विभाग के जांच में ये भी सामने आया है कि सूरज पाल ने नियमित रूप से आईटी रिटर्न दाखिल किया और संपत्तियों के किराए से अपनी आय दिखाई। वहीं इससे पहले भी जांच के दौरान पुलिस को पता चला था कि Atiq Ahmed ने तहसील सदर के कटहुला गौसपुर गांव में एक गरीब आदमी के नाम से तेईस हजार चार सौ सैंतालीस वर्ग मीटर जमीन खरीदी थी। वहीं मौजूदा समय में माफिया अतीक की benami property की कीमत बारह करोड़ बयालीस लाख उनहत्तर हजार है। आपको बता दें कि 15 अप्रैल को अस्पताल ले जाते वक्त Atiq Ahmed और उसके भाई अशरफ की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। इसके बाद से ही दोनों भाई की पत्नी गायब है। पुलिस ने शाइस्ता परवीन को भगोड़ा घोषित कर दिया है। तो पुलिस को ऐसी जानकारी भी मिली कि Atiq Ahmed की पत्नी शाइस्ता और अशरफ की पत्नी जैनब फातिमा बेनामी संपत्ति को बेचने की कोशिश में लगी हुई है, क्योंकि उन्हें पैसों की कमी हो गई। बीते दिनों UP की राजधानी लखनऊ में मारे जा चुके माफिया डॉन Atiq Ahmed के वकील विजय मिश्रा की गिरफ्तारी हुई थी, जिसमें बेनामी संपत्ति को लेकर कई बड़े खुलासे हुए थे। आरोपी वकील लखनऊ के होटल हयात में माफिया की benami property की डील करने के लिए ठहरा हुआ था। पुलिस ने आरोपी वकील से 12 करोड़ रुपए की कीमत की प्रॉपर्टी के कागजात बरामद किए थे। हालांकि होटल में विजय मिश्रा के साथ मौजूद अशरफ की बीवी जैनब मौके से फरार होने में कामयाब हो गई थी। वहीं रिपोर्ट्स के मुताबिक लखनऊ में जिस बेनामी संपत्ति की डील होनी थी, उससे शाइस्ता और जैनब को 12 करोड़ रुपए मिलने थे। उस रकम को जैनब और शाइस्ता तक पहुंचाना वकील विजय मिश्रा का असल मकसद था। पुलिस को यह भी जानकारी मिली थी कि इस रकम की मदद से अशरफ और अतीक की पत्नी विदेश भागने की फिराक में थी। बता दें कि बीते दो साल में Atiq Ahmed की ज्यादातर अवैध संपत्ति या तो कुर्क की जा चुकी है या फिर उस पर बुलडोजर चला दिया गया है। UP प्रशासन की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक Atiq Ahmed की करीब एक हजार एक सौ उनहत्तर करोड़ रुपए की संपत्ति पर या तो बुलडोजर चल गया है या फिर उसे जब्त कर लिया गया। इसमें से 417 करोड़ की संपत्ति को प्रशासन ने अपने कब्जे में ले लिया है और करीब सात करोड़ की संपत्ति पर बुलडोजर चलाया गया है। तीसरी खबर में बात साइबर अपराध की। UP सरकार ने साइबर अपराधों पर सख्ती से लगाम लगाने के लिए पुलिस को हर स्तर पर साधन संपन्न करने का निर्णय लिया है। प्रदेश में साइबर सुरक्षा प्रबंधों की समीक्षा करते हुए मुख्यमंत्री ने इसके निर्देश दिए। वहीं मौजूदा समय में परिक्षेत्रीय स्तर पर संचालित साइबर क्राइम पुलिस थानों की अब सभी 75 जिलों तक विस्तार दिया जाए और वर्तमान में जिला स्तर पर संचालित cyber cell को आगे बढ़ाते हुए हर एक थाने में cyber cell गठित की जाए। cm yogi के इस निर्देश के बाद आने वाले दो महीने के अंदर प्रदेश में सत्तावन नए साइबर क्राइम थानों की स्थापना होगी, जबकि हर थाने में साइबर हेल्प डेस्क के अलावा अब cyber cell भी क्रियाशील होगा। सभी साइबर पुलिस क्राइम थाने स्थानीय पुलिस लाइन में स्थापित किए जाएंगे। समीक्षा बैठक में सीएम ने कहा कि हाल के समय में तकनीक के दुरुपयोग से अपराध की प्रकृति भी बदली है। आज customer care fraud, pension fraud, बिजली bill fraud, work from home fraud, sextortion fraud, loan app fraud, parcel fraud, franchise fraud, fake betting app, crypto investment fraud, Ponzi scheme fraud के मामले देखने को मिल रहे हैं। आम आदमी इसका सीधा शिकार हो रहा है। इससे बचाव के लिए हमें हर स्तर पर सतर्कता बरतनी होगी। मुख्यमंत्री ने आगे कहा कि साइबर अपराधों से बचाव के लिए जागरूकता सबसे अहम माध्यम है। हमें स्कूली पाठ्यक्रमों में इसे शामिल करना चाहिए। इसके अलावा बीएसए, डीआईओएस को मास्टर ट्रेनर के रूप में प्रशिक्षित करते हुए चरणबद्ध रूप से प्रधानाचार्यों, शिक्षकों और फिर विद्यार्थियों और उनके अभिभावकों को जागरूक किया जाए। वहीं सीएम ने जागरूकता सामग्री तत्काल तैयार कर इसे लागू करने के निर्देश दिए हैं। वहीं साइबर अपराधों के अन्वेषण और विवेचना के लिए पुलिस बल के विधिवत प्रशिक्षण की आवश्यकता बताते हुए सीएम ने कहा कि हर जिले से पांच पुलिस अधिकारियों को राज्य स्तर पर प्रशिक्षित किया जाए। प्रशिक्षित पुलिस अधिकारियों ने अपने जिले के प्रत्येक थाने से पांच निरीक्षक, उप निरीक्षक को साइट्रेन पोर्टल पर उपलब्ध कोर्स के संबंध में प्रशिक्षण दिया जाए। चौथी खबर में बात थप्पड़ कांड की। मुजफ्फरनगर मामले को लेकर योगी सरकार ने बड़ा एक्शन लिया है। मुजफ्फरनगर के स्कूल में हुई छात्र की पिटाई का वीडियो वायरल होने के बाद जिला प्रशासन भी सतर्क है। वहीं जिला प्रशासन के स्कूल मान्यता रद्द की कार्रवाई शुरू हो गई है और शिक्षा विभाग ने भी नोटिस भेजा है। दरअसल शिक्षा विभाग ने स्कूल के मानकों को लेकर कई बिंदुओं पर जवाब मांगा है। इसके साथ ही जांच पूरी होने तक स्कूल बंद कराने का आदेश दिया है। बीएसए ने कहा है कि स्कूल संचालित नहीं हो सकता। खंड शिक्षा अधिकारी स्कूल के छात्रों का दूसरे स्कूल में एडमिशन करवाएंगे।
आपको बता दें कि मुजफ्फरनगर के स्कूल में एक बच्चे की पिटाई का वीडियो वायरल होने के बाद इस मामले में सियासत शुरू हो गई है। अब इस मामले पर पुलिस ने शिक्षिका के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कर ली। वहीं इस मामले को लेकर पुलिस की ओर से जारी एक बयान में बताया गया है कि खुब्बापुर गांव के स्कूल की शिक्षिका ने एक छात्र को होमवर्क न करने पर उसे कक्षा के अन्य छात्रों से पिटवाने और उसके खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी करने के मामले में छात्र के पिता ने तहरीर दी है। वहीं जब इस मामले का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ और इस मामले पर राजनीति तेज हुई तो टीचर तृप्ता त्यागी ने अपना बयान जारी करते हुए सफाई दी। टीचर तृप्ता त्यागी ने कहा कि मेरा इरादा किसी की धार्मिक और सामाजिक भावना को ठेस पहुंचाना नहीं था। उन्होंने कहा कि इस वीडियो को छेड़छाड़ के बाद सोशल मीडिया पर शेयर किया गया है। वहीं उन्होंने कहा कि वो दिव्यांग और बच्चों को कंट्रोल करने के लिए ये कदम उठाया था। फिलहाल के लिए चार का चक्रव्यूह में इतना ही। देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।